नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट ऐसा चटपटा चाट बना के दिखाने वाली हूँ। तो यकीन मानिए, आपने घर में बची हुई रोटियों से ऐसा स्वादिष्ट चटपटा चाट कभी नहीं बनाया होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये चटपटा चाट बनाने के लिए सबसे पहले हमें ग्रीन चटनी बनानी है। तो उसके लिए मैंने यहाँ एक मिक्सर का बर्तन लिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है। फिर हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई हरी धनिया डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आठ लहसुन की कलियाँ डालनी है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच जीरा पाउडर डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर आखिर में हमें इसमें आधा कप पानी डालना है और इसका हमें एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। तो यहाँ मैंने इसका बारीक पेस्ट बना लिया है और यहाँ अभी ग्रीन चटनी बनके तैयार हो चुकी है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ घर में बची हुई रोटियाँ ली है। तो सबसे पहले अभी हमें इन रोटियों को गोल आकार में फोल्ड करना है और इन्हें हमें कट करना है। तो यहाँ मैंने सारी रोटियों को कट कर लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें फ्राई करना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे तेल रख दिया है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें कट की हुई सारी रोटियां डालनी है और इन्हें हमें अच्छी तरह से क्रिस्पी और ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो हमें इन्हें गैस को एकदम बारीक रख के क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो इन्हें फ्राई करने के लिए ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं लगती, आप इन्हें बहुत ही कम तेल में फ्राई कर सकते हो। तो ये देखिए, अभी यहाँ सारी रोटियाँ अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। फिर उसके बाद अभी हमें इन रोटियों का एकदम बारीक चूरा बनाना है। तो यहाँ मैंने सारी रोटियों का एकदम बारीक चूरा बना लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इस चाट को सर्व करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ एक प्लेट ली है। तो सबसे पहले हमें प्लेट में ये रोटियों का फ्राई किया हुआ चूरा डालना है। फिर उसके बाद हमें इसके ऊपर दही डालनी है।
फिर उसके बाद अभी हमें इसके ऊपर ग्रीन चटनी डालनी है। तो आप ग्रीन चटनी अपने स्वाद के अनुसार इस पर डाल सकते हो। फिर उसके बाद हमें इसके ऊपर इमली की चटनी डालनी है। तो इमली की चटनी घर पे कैसे बनाएं, मैंने उस पर एक वीडियो बनाया है, तो वो वीडियो मैं आपको इस वीडियो के आई बटन में दे दूँगी। आप वो वीडियो देख के ये इमली की चटनी घर पे बना सकते हो। फिर उसके बाद हमें इसके ऊपर बारीक सेव डालनी है। तो आप चाहो तो इसके ऊपर बारीक कट किया हुआ प्याज और टमाटो भी डाल सकते हो। तो अभी यहाँ ये चटपटा चाट बनके तैयार हो चुका है। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friend watching my video.